ब्यावर को जिला बनाने का सेर है अशोग गेलो जी को अगर विशुनदा जी मुखी मस्रीट जाब संकर सिंग ने एक दिन भी जिले की मांगनी की और अशोग जिला बनाया है और ये बहुत बड़ी बात है ये कहते हैं कि संकर सिंग रावद जो है पैदल चलकर गए थे बां संकर सिंगलीरावा इंका सब घाता हय ब्यावर की जनता को जाताए ये क्रेव तको यह सइड़ी ने फैनी सिब्समाथ पहले नहीं पेहले यह सोतिक है न को विरत नहीं मिला उसमें जब यह योजणा बनी के इनकल्य सरह ओब सब्सक्राइब नहीं दे सकते हैं इसमें कॉंग्रेस और बास पर दोनों का था हाथ सब्सक्राइब नहीं दे सकते हैं किसी एक पार्टी की से जिला नहीं बनाओ और जनता का पुरा सहयोग रहा हर जगे पेदल जाने में और जाने में और अच्छा काम किया ब्यावर में जिला बना ठीक है अब लेकिन क्या जिला बनने से आपको लगता है कि बहुत सारी काम है जो अधूरे हैं वो पूरे हो सकते हैं या फिर एक चुनाव से पहले ये किया गया कि जिला आपको तोफा दे दिया हमने जिला का तोफा एक सोभाग्य की बात है परन्तु व्यवस्ताओं के साथ में हमें लगातार ब्यावर को आगे बढ़ाने के लिए प्रशाशनिक इस्तर पर बहुत काम करना होगा हमारे MLS साब जो भी एकसाइटिंग होते हैं काम होता है परन्तु प्रशाशन उस अमल को डंक से नहीं कर पाते हैं उद्योगी क्षित्र के अंदर ब्यावर बहुत पिछडा हुआ है हमारे आसपास के किशनगड बिलवाडा और जैपूर किस तरह से उद्योगी क्षित्र में आगे बढ़ गए हमें विगत सत्र में पांच बार हर्ताल करनी पड़ी उद्योगों को बंद करना पड़ा फ्यूल सर्चार्ज मुफ्त की गोशनाओं से हमारे जो सर्चार्ज बढ़े उससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है फिर भी हम चाते हैं कि स्वावलंबन बढ़े मुफ्त की योजनाओं जो उसका खर्च है जो भी मंतरी बनता था वो अपने इच्छेतर में ले जाता था अब जिल्ले के डी एम एप्टी फंट का जो बहुत जाजित देहर सो करोड की रासी है वो ब्यावर जिल्ला बनने पर ब्यावर सेहर का सबसे बड़ा विकास बनेगा यह मजबूती से क्षाएंप और महिला सुरक्षा को लेकर भी बिज़ेप आर्कार रहें और इतने बेकार होने हर छोटी से चोटी बच्ची ऑरत कोई बी सुरक्षित नहीं पर पर ब्हुत कुछ की ये मोदी जी ने क्या नहीं में भी बहुत कुछ हुआ है यह गलत हैं पंद्रहसो को रूपे में सिलेंडर जो ग्यारा सो रूपे में नरेंदर मुदी सरकार द्वरा दिया जा रहा था उसको माननी एशोग लोजी की सरकार द्वरा 500 रूपे प्रती सिलेंडर प्रतेक पडिवारों को दिया रहे और हजार के लिए महिला को साथ गरंटी होजना दिये पहले आप उसका आराम सद्यन कीजिए जो भी एशोग लोजी ने किया है हम मानते किया है पर अभी जो मोबाइल बाटे हैं मोबाइल आदी ओर्तों को 10% ओर्तों को मिलना है कि 90% ओरते लाटी चार से मुक्त हुई है लाटियां खाई ये ओरते और इतनी मार कूट हुई है जिसकी हद नहीं है चाहे कोई भी हो 500 रुपे सिलेंडर से रहात मिलती है 500 रुपे के सिलेंडर से रहात मिलती होगी पर किया क्या है बाकि और भी तो चीजे हो रही है जैसे हमारे वसंद्र रजी पहले आया थे तो 30% उन्होंने महिलाओं को लिए किराय मुक्त करवाया था अब यह बोलने 50% यह 50% किस होगे समझे हम राजस्थान में गहलो सरकार किरियों योजनाएं हैं उन्हीं योजनाओं का फाइदा आम जनता तक पहुंच रहा है क्या नहीं पहुंच रहा है पहुंच रहा है अब यह ब्यावरा चैतर में असो गेलोट आट रुपयों में मजदूरों के लिए खाना कर दिया थाड़ी ओर नीदू अब यह बोलेगा चुड़ाव लेगा चुड़ाव लगए आचार संदर लगई आट रुपय में बोजन पहले भी वसंद्रा सरकार के समय आज अज़ पहले पांच उर्पय में बोजन मिल रहा था आब रुपय में बाद ने करे है अब यावर में पांच ठोर और गेले तंकी साड़े-चार सुम बिलती थी अब यारा सो हजार की मिलती है अब पहले आज उसकी रासन की बात चल रही कि पहले पहाँ ना तो उसका वी रेड़ है मुग के मंत्री जी कहते हैं झालो जी कहते हैं कि सरकारी यहास्पिटल में दवाइयं फिरी हैं तो साथे साथ सो तवाइयं तो मुझे ये बताओ हॉस्पिटल में करमचारी बैढते हैं तो प्राइवेट क्यों देखते हैं प्राइवेट दवायां क्यों लिखते हैं जैसे हमारे अमरत को अश्पिटल है और भी कोई अस्पिटल है सरकारी वस्के इंदर ऐसी इस्तिती है आज मतलब कोई भी व्फती एलाज में होस्पितल एक नमबर एक नमबर है अमरत को चीरिंजीव वीमां का लिए यह बोल रहे है जिसको तकलीम होगी वह श्पिताल जाएगा तब ही तो मिलेगा यह ए आम जन को मिल जाएगा अप गर बेटे मिल जाएगा या को बीमार में को बीमार भी नहीं है अशोग जी की जो साथ योजने लागू किये उसका राजस्तान सरकार में जो साथ योजने लागू किये उसका लाभ पूरी जन्ता को मिल रहा है सब बातों छोड़ो विकास की बात कर रहा हूं है वियावर के लिए हमारे जो सुन एमड राज्तान सरकार में हमारे गेलोजी की सरकार है पांच साल से चल रही है वापद चुनाओ को ने के बाद हमसे एक्टी ने हुए नहीं पारे हैं कॉंग्रेस के जो प्रित्याषटी है वो एक्टिव चुनाव से पहले हैं अ पर शंगर संगर सिंग्जी पैतालीजार वोटो जीते थे ठीक है उसके बाद मैं पारेश जी जैनको जब टिगंड मिला उन्होंने उस पैतालीजार को को पार करके चार इजार पर लाके खड़ा कर दिया अगर बाइदा उन्होंने काम किया होता संकर सिंग्सी ने तो ये खाई क्यों नहीं बढ़नी पाई कॉंगरिस की जीत का दावा इधर बीजेपी की जीत का दावा लेकिन फैसला जनता को करना है सवाल ये है कि क्या प्रत्याशी का चेहरा देखकर या फिर गहलोत सरकार की उजनाएं या उधर पीम मोदी का चेहरा देखकर वोट किये जाएंगे ये जनता तै करेगी और जनता 25 इस नवमर को अपना फैसला सुनाएगी और तीन तारीख को तीन दिसंबर को पता चलेगा कि सरकार किसकी बनने जा रही है